है रुकनुद्दीन, शाहदीन, रशीद और कासिम किस चित्रकला शैली से संबंधित है? तो ये बीकानेर चित्रकला शैली से संबंधित है। नेक्स्ट हमारा मेवाड़ चित्र शैली का सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ है। तो जो सावन पदिक मनासुत चुन्नी है, यह सबसे प्राचीनतम ग्रंथ है। नेक्स्ट हमारा बनी ठनी पेंटिंग किस चित्र शैली से संबंधित है? तो ये किशनगढ़ चित्र शैली से संबंधित है। नेक्स्ट हमारा बूंदी के गढ़ पैलेस में चित्रशाला का निर्माण किसने करवाया था? तो महाराव राजा उम्मेद सिंह ने करवाया था चित्रशाला का निर्माण। नेक्स्ट हमारा डालू नामक चित्रकार किस शैली से संबंधित है? तो ये कोटा शैली से संबंधित है। नेक्स्ट हमारा योगासन किस शैली का प्रमुख विषय रहा है? तो जो अलवर चित्र शैली है उसका प्रमुख विषय रहा है योगासन। नेक्स्ट हमारा चित्रकला में राजस्थानी शैली का उद्गम किससे माना जाता है? तो अपभ्रंश शैली से माना जाता है राजस्थानी शैली का उद्गम। नेक्स्ट हमारा कौन सा चित्रकार भीलों के चितेरे के रूप में विख्यात है? तो गोवर्धन लाल बाबा है, जो कि भीलों के चितेरे के रूप में विख्यात है। नेक्स्ट हमारा ढोला मारू मूमल दे निहाल दे उजली जेठवा चित्र किस शैली की निजी विशेषता है? तो ये जोधपुर चित्र शैली की निजी विशेषता है। नेक्स्ट नंबर किस चित्र शैली में पीला रंग प्रधान है? तो बीकानेर चित्र शैली में पीला रंग प्रधान है। नेक्स्ट नंबर राजस्थान की मूल शैली के रूप में किस चित्र शैली को माना जाता है? तो मेवाड़ चित्र शैली को माना जाता है। नेक्स्ट नंबर निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार बीकानेर चित्रकला शैली से नहीं जुड़ा हुआ है? तो जो नानक राम है वह बीकानेर चित्रकला शैली से नहीं जुड़ा हुआ है। इसके अलावा जय किशन मथेरण, शाह मोहम्मद और अबू हमीद, ये तीनों ही बीकानेर चित्रकला शैली से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट नंबर पिछवाई चित्रशैली का मुख्य विषय है तो श्री कृष्ण लीला है, जो कि पिछवाई चित्रशैली का मुख्य विषय है। नेक्स्ट नंबर, चित्रांकन की उनियारा शैली को किस चित्रशैली की उपशैली के रूप में जाना जाता है? तो इसे ढूंढाड़ शैली की उपशैली के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान की प्रथम चितेरी महिला कौन थी? तो पार्वती देवी थी पहली चितेरी महिला। नेक्स्ट नंबर, वर्षा में नाचते हुए मोर राजस्थान की किस चित्रकला शैली की विशेषता है? तो ये बूंदी चित्रकला शैली की विशेषता है। नेक्स्ट नंबर, पंचतंत्र चित्रांकन किस चित्रशैली की प्रमुख विशेषता है? तो ये मारवाड़ चित्रशैली की प्रमुख विशेषता है। नेक्स्ट नंबर, चोर पंचाशिका किस शैली का चित्र है? तो ये मेवाड़ शैली का चित्र है। नेक्स्ट नंबर, कमला व इलायची महिलाएं किस चित्रकला शैली से जुड़ी हुई है? तो ये नाथ द्वारा चित्रकला शैली से जुड़ी हुई है कमला और इलायची। नेक्स्ट नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी चित्रशैली पंचतंत्र चित्रांकन के लिए जानी जाती है? तो जो मारवाड़ी चित्रशैली है वह जानी जाती है पंचतंत्र चित्रांकन के लिए। नेक्स्ट नंबर, बूंदी के गढ़ पैलेस में चित्रशाला का निर्माण किसने करवाया था? तो महाराव उमेश सिंह ने करवाया था चित्रशाला का निर्माण। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान की वह चित्रकला शैली कौन सी है जिसमें चित्रों पर चित्रकार के हस्ताक्षर किए जाते हैं? तो जो बीकानेर चित्रकला शैली है उसमें चित्रों पर चित्रकार के हस्ताक्षर किए जाते हैं। नेक्स्ट नंबर, चित्रकला के विकास हेतु कार्यरत संस्था टखमन 28 का संबंध किस जिले से है? तो ये उदयपुर जिले से संबंधित है टखमन 28 संस्थान। नेक्स्ट नंबर, नाक में पहने जाने वाले वेसरी आभूषण का एकमात्र चित्रण है किस चित्रशैली में मिलता है? तो किशनगढ़ चित्रशैली के अंदर मिलता है नाक में पहने जाने वाले आभूषण वेसरी का चित्र। नेक्स्ट नंबर, मारवाड़ म्यूरल्स के लेखक है। तो रामअवतार अग्रवाल इसके लेखक है।